असलाम लेकुम टू आल माइ व्यूवर्स आज की वीडियो बहुत ही खास है जिसमें हम बना रहे हैं DIY Winter Lotion at Home तो आई ये इस वीडियो को स्टार्ट परते हैं और देखते हैं कि हमें किन-किन इंक्रीजेंट्स की जरुवत होगी इस homemade lotion को बनाने के लिए तो हमें चाहिए होगा Aloe Vera Gel आप लोग मार्किट वाला लेंगे क्योंकि अगर हम ओरिजनल लेंगे तो वो स्टोर करना मुश्किल होता है वो बहुत जल्दी खराप हुजाता है और हम लेंगे Glycerine और हमें चाहिए होगा Coconut Oil और एक Vitamin E का Capsule चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना हमें एक बाउल चाहिए और एक स्पून चाहिए तो सबसे पहले हम इसके अंदर एड़ करेंगे 2 टेबल स्पून Coconut Oil और अब मैं इसके अंदर एड़ करूंगी 2 टेबल स्पून ही ऐलोवेरा जैल अब यह मैंने 2 टेबल स्पून ग्रीज के अंदर एड़ कर दिया अब मैं इसमें एड़ कर रही हूं 1 टेबल स्पून ग्लेशरीन हम इसमें ज़ादा बिनानी है हमने 2 टेबल स्पून के अड़ कर दिया अब मैं ऐसे में एड करूंगी 2-3 डॉप्स ओफ वाइटमिन E कैपसूल और वाइटमिन E ओई वाइटमिन E कैपसूल एड करेंगी मैं इसके अडर को अब हम से इसके अडर कर दि 어느 आदि भी वाइटमिन E कैपसूल कर बीचाएं करेंगे इसके अब तरह से मिक्सछर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मैं अब आप लोगो दिखाती है तो आप लोगो देख सकते हैं कि मैंने इसके अच्छे से मिक्स कर लिया है आप इसको लोशन भी कह सकते हैं और मॉश्टराइजिंग क्रीम भी कह सकते हैं जो आपकी स्किन को मॉश्टराइज करती है इसको सॉप बनाती है और हमने स्किन एड़ किया है गलेसरीन जो आपकी स्किन को सॉप और शाइनी बनाता है और आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉश्टराइज करता है और इसमें हमने vitamin E का capsule एड़ किया है वो आपकी skin को moisturize भी करेगा और vitamin E capsule में बहुत जादा anti-aging properties होती है जो कि आपकी skin को old होने से बचाएगी आपकी skin पर जो जूरियां पर जाती है wrinkles उससे बचाएगी आप लोग को अभी ये lotion और cream एक container में एड़ कर लेना है आप लोग कोई भी साफ सत्रा सा container ले लेंगे और उसके अंदर ये cream और एड़ कर लेंगे देहां रहे हैं ये cream और lotion ये आपके hands और feet के लिए ये सिर्फ आप अपने hands और feet पर ही apply कर सकते हैं ये lotion ये cream मैंने एक container में एड़ कर ली है अब मैं आपको इसको apply करके दिखाती हैं अपने hands पर लोग देख सकते हैं ये कितनी ज्यादा moisturizing है और इससे हाथ कितने shiny और soft हो गए हैं बहुत ज्यादा moisturizing हो गए है मेरे हाथ आप लोग इस cream को जरूर ट्राइ कीजेगा और मुझे डिवियू में बताइएगा कि आप लोग को ये homemade easy सा DIY lotion और moisturizing cream कैसी लगी अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजे मेरी वीडियो क लाइक कर दीजे और उसको शेयर कर दीजे वापस आँगी मैं और बहुत ही अच्छी रेमिडीज के साथ जब तक के लिए Allah हाफिज